हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं online marketing plan for AC repair service. आप अपने AC repair business को कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं, कैसे आप इनकमिंग कॉल जनरेट कर सकते हैं, लोग आपको और AC रिपेयर के लिए कॉल करें या फिर कॉन्टैक्ट करें आपको, और आपका जो कस्टमर बेस है, आपकी ग्रोथ हो आपके बिजनेस की, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। ये वीडियो पाँच से दस मिनट की होने वाली है। इस वीडियो के अंदर आप स्टार्टिंग से लेकर एंड तक एक AC repair service के लिए जो बेस्ट ऑनलाइन मार्केटिंग प्लान है वो यहाँ पर आप देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं कि जो मार्केटिंग है वो काम कैसे करेगी ऑनलाइन मार्केटिंग AC रिपेयर के लिए। अब सबसे इसको समझने के लिए हमें कस्टमर जर्नी को समझना पड़ेगा। जब भी किसी की एसी ख़राब होती है या फिर उसको एसी सर्विस की रिक्वायरमेंट होती है तो जनरली लोग क्या करेंगे, गूगल के ऊपर जाएंगे और वहाँ पर सर्च करेंगे एसी रिपेयर इन दिल्ली। अब गूगल तो हमें हमारी जो रिक्वायरमेंट है वो क्या है कि हमें गूगल के ऊपर यहाँ पर टॉप में आना है। जैसे कि कुछ और कंपनीज आ रखी हैं, उनकी वेबसाइट आ रखी है, यहाँ पर विजिट वेबसाइट है, फ़ोन नंबर आ रखा है उनका, उनके एड्रेस आ रखे हैं। तो ऐसे ही करके हमारा जो सर्विस है, जो हमारी कंपनी है, वो भी यहाँ पर शो होनी चाहिए। हमारा कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन गूगल के ऊपर आना चाहिए, चाहे वो ऐड के अंदर आए या फिर वो मैप जो इस टाइप से हमारा जो एड्रेस है इस टाइप से आए, या फिर हमारी नीचे यहाँ पर वेबसाइट आए। तो इन सभी तरीक़ों से हमारी जो वेबसाइट है या फिर हमारी जो कंपनी है वो यहाँ पर आनी चाहिए, ताकि जब भी गूगल के ऊपर कोई बिजनेस यहाँ पर अपीयर होता है तो जनरली यूज़र वहाँ पर क्लिक करके और एक वेबसाइट को विजिट करते हैं या फिर उस बिजनेस को कॉन्टैक्ट करते हैं। अब इन सभी के लिए हमें रिक्वायरमेंट पड़ेगी, हमारी एक बेसिक वेबसाइट होनी चाहिए, ज़्यादा एडवांस वेबसाइट की है यहाँ पे हमें जो रिक्वायरमेंट नहीं है एसी रिपेयर। दूसरा बात यह है कि जो AC repair service है वो एक लोकल बिजनेस है, एक लोकल एरिया के अंदर आप जो सर्विस प्रोवाइड करवाते हैं, जो भी आपका एरिया है पाँच से दस किलोमीटर है, पंद्रह है, बीस किलोमीटर है, या फिर आप कंप्लीट एक पूरे सिटी को कवर करते हैं, वो डिपेंड करता है कि आपके ऊपर। तो उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर अपना जो बिजनेस प्लान है या फिर ऑनलाइन मार्केटिंग का प्लान है वो यहाँ पर आप बना सकते हैं। तो अब हमने देखा कि जब भी किसी को रिक्वायरमेंट होती है तो गूगल के ऊपर जाएगा और यहाँ पर हमारा बिजनेस आना चाहिए। अब यहाँ पर हमारा बिजनेस आएगा कैसे? जो यहाँ पर हमारा बिजनेस है वो आएगा तीन तरीके से। सबसे पहला है हमारा गूगल एड्स। जब भी हम किसी चीज़ को सर्च करते हैं तो सबसे ऊपर यहाँ पर हमारे ऐड दिखाई देते हैं। मेरे सामने यहाँ पर ऐड नहीं आ रखे, क्योंकि हो सकता है कि मेरे एरिया के अंदर यहाँ पर कोई ऐड ना चला रहा हो या फिर गूगल बार बार ऐड नहीं दिखाता है। उसके बाद में हमारे जो आते हैं वो आते हैं मैप के रिजल्ट, जहाँ पर आप देख सकते हो गूगल मैप रिजल्ट इनको बोलते हैं। उसके बाद में आते हैं हमारी वेबसाइट्स, अर्बन कंपनी है या फिर जस्ट डायल है, ऑन साइट गो, काफ़ी सारी वेबसाइट यहाँ पर आप देख सकते हैं आ रखी हैं। वी ब्लू डॉट इन है, ये एक सिंगल वेबसाइट अपीयर होती है, यानी कि कोई एक बिजनेस ओनर है उसकी वेबसाइट है ये। जैसे कि सुलेखा या फिर इस टाइप की वेबसाइट है, वो क्या है, वो बिजनेस लिस्टिंग टाइप की वेबसाइट है जो कि एक मिडल मैन का काम करती हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं।
उसके बाद में हमारा आता है, आप देख सकते हैं, और नीचे भी यहाँ पर कुछ ऐड हमारी दिखाई देती हैं, यानी कि यहाँ पर आने के हमारे सामने तीन तरीके हैं। गूगल एड्स, गूगल एड्स कैसे चलाए जाएंगे उसके लिए आपके पास में एक वेबसाइट होना रिक्वायरमेंट है, प्लस में हमें वैल्यूएबल कीवर्ड फाइंड आउट करने हैं, जैसे कि हम अपने एरिया के अकॉर्डिंग, तो इसके लिए आप गूगल कीवर्ड प्लानर का यूज़ कर सकते हैं। एसी रिपेयर जो कीवर्ड है उसको ऑल इंडिया के अंदर, यहाँ पर आप लोकेशन भी चेंज कर सकते हैं। अगर हम AC repair in Delhi search करते हैं तो वन थाउजेंड से लेकर टेन थाउजेंड लोग यहाँ पर सर्च करते हैं। जो उसकी सी पी सी है, यानी कि वन क्लिक का जो कॉस्ट है वो आपको कितना पड़ने वाला है या फिर कितना चार्ज किया जाएगा, वो नाइन नाइनटीन से लेकर फोर्टी सिक्स रुपीज़ तक इस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए। एसी रिपेयर इन गुरुग्राम, इसके लिए आप देख सकते हैं एसी रिपेयर। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें आप अपने एरिया के अकॉर्डिंग कीवर्ड फाइंड आउट करके और एक लैंडिंग पेज आपकी वेबसाइट के ऊपर होना चाहिए। उसके बाद में हमारा जो दूसरा तरीका है वो है एसईओ ऑर्गेनिक और लोकल एसईओ। लोकल एसईओ वो होता है जो लोकेशन बेस्ड रिजल्ट होते हैं, जैसे कि यहाँ पर गूगल मैप के रिजल्ट हैं। और उसके बाद में हमारा जो एसईओ है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये हमारा है। तो यहाँ पर आने के लिए हमारे पास में वेबसाइट होनी चाहिए, प्लस में हम यहाँ पर आप जो गूगल माई बिजनेस है इसके ऊपर अपने बिजनेस को ऐड कर सकते हैं। तो गूगल माई बिजनेस का क्या होता है उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, एक कम्प्लीटली फ्री टूल है और यहाँ पर आप अपने बिजनेस को ऐड कर सकते हैं। अपने बिजनेस की प्रोफाइल आपको कंप्लीट करनी है। इसके बाद में प्रॉपर कीवर्ड टारगेटिंग के अकॉर्डिंग आपको अपने सर्विसेज, रिव्यूज़, रेटिंग, फोटोज़ वगैरह सारी चीज़ें आपको वहाँ पर ऐड करनी है। उसके बाद में हमारा आता है बिजनेस लिस्टिंग। अब बिजनेस लिस्टिंग क्या होती है? जनरली जो ऐसी वेबसाइट होती है जैसे कि जस्ट डायल है, जिनके ऊपर एक बिजनेसेस की लिस्ट हमें अवेलेबल मिलती है, उनको हम बिजनेस लिस्टिंग वेबसाइट बोलते हैं। तो इन वेबसाइट के ऊपर आपको अपने बिजनेस को ऐड करना है, जैसे कि जस्ट डायल है, सुलेखा है या फिर अर्बन कंपनी है, इन सभी के ऊपर आपको अपने बिजनेस को ऐड करना है ताकि जब भी कोई यूज़र उन वेबसाइट के ऊपर भी अगर जाता है तो वहाँ पर हमें हमारा जो बिजनेस है वो अपीयर होना चाहिए। तो यहाँ पर अभी तक हमने तीन तरीके देखे। सबसे पहले जब भी कोई सर्च करेगा तो सबसे ऊपर हमारा ऐड आ सकता है, उसके बाद में हमारा लोकल जो बिजनेस है वो यहाँ पर एड्रेस और फ़ोन नंबर के साथ में यहाँ पर दिखाई दे सकता है, या फिर हमारी वेबसाइट एसईओ के अंदर आ सकती है। इन सभी के लिए एक वर्क करना पड़ेगा, एक रिक्वायरमेंट पड़ेगी आपको ये सारी चीज़ें। अगर आपको एसईओ के बारे में नहीं पता है तो वो चीज़ें आपको सीखनी पड़ेंगी, गूगल एड्स आपको सीखनी पड़ेंगी। अगर आप हमसे सर्विस लेना चाहते हैं तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जो डिटेल है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिलेंगी। अब बारी आती है इन सभी चीज़ों के अंदर जो हमारा बजट है वो कितना लगने वाला है या फिर जो इन्वेस्टमेंट है वो कितनी लगने वाली है। तो यहाँ पर अगर मैं इन्वेस्टमेंट की बात करूँ तो एक बेसिक वेबसाइट पाँच से दस हज़ार के अंदर आपको मिल जाएगी, आप इजीली बनवा सकते हैं। अगर आपको खुद बनानी आती है तो आप बना भी सकते हैं देख के सीख के। उसके बाद में हमारा मंथली एड्स या फिर आप एसईओ मंथली जो एसईओ सर्विस चार्ज है वो आपका पाँच से दस हज़ार के अंदर आपको ईजिली वर्क हो जाएगा आपका, क्योंकि जो ये एक लोकल बिजनेस है और यहाँ पर गूगल माई बिजनेस और जो एड्स हैं वो ज़्यादा रोल प्ले करती हैं, क्योंकि एक एसईओ के अकॉर्डिंग टॉप में आने में थोड़ा सा आपको टाइम लग सकता है, क्योंकि एसईओ एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है। उसके बाद में हमारा पेड एड है। पेड एड के अंदर आप अपने बजट के अकॉर्डिंग गूगल के ऊपर एड चला सकते हैं। जैसे कि अगर आप मैं इनिशियली बताऊं तो आप इनिशियली 500 से हज़ार रुपये का एक डेली बेस के ऊपर बजट लेके आप गूगल एड्स चला सकते हैं। अगर ओवरऑल हम बजट की बात करें तो 10 से पंद्रह हज़ार के अंदर आपकी ऑनलाइन मार्केटिंग या फिर Digital Marketing का जो वर्क है वो स्टार्ट हो जाएगा। अब बारी आती है कि हम इस वीडियो को समराइज़ करते हैं कि आपको करना क्या है। तो सिंपल स्टेप है, सबसे पहले आप अपने बिजनेस के लिए एक सिंपल वेबसाइट आप डिज़ाइन करवा सकते हैं। उसके बाद में आपको फोकस करना है गूगल माई बिजनेस के ऊपर, यानी कि हमारा जो मैप के रिजल्ट होते हैं उनके ऊपर, और उसके बाद में आपको फोकस करना है गूगल एड्स के ऊपर। ये सारी चीज़ें आपको करनी है। अगर आप हमसे सर्विस लेना चाहते हैं तो डिटेल जो है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर अवेलेबल है। अगर आपको कोई भी सुझाव है, सजेशन है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।